दोस्तों आज है 6 फरवरी 2022 और आज मैं लेके आया हूं आपके लिए Symbiox investment trading company limited का Complete Share Analysis. दोस्तों अगर आपका इस कंपनी में निवेश है या फिर आप इसमें फ्रेश निवेश करना चाहते हैं तो बिना स्किप किए हुए आप इस video को बिल्कुल अंत तक देखते रहिए। ये video आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। इस video में सबसे पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को जानेंगे बारीकी से और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस कंपनी पर इस वक्त निवेश करना चाहिए कि नहीं। और अगर दोस्तों आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमार्ट अकाउंट नहीं है तो video के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप बड़ी आसानी से ग्रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और video के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप ग्रो, ग्रो में अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा ग्रो की तरफ से, जिसका आप चाहे तो शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे उसे अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे। दिसंबर में फ्रेश क्वार्टर का रिजल्ट आ चुका है इस कंपनी में। तो दिसंबर का क्वार्टर एक बार देख लेते हैं, जिससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि आने वाले दिनों में ये कंपनी प्रॉफिट पर रहेगा या फिर नुकसान पे। तो दोस्तों मैं लेके आ चुका हूँ आपको दिसंबर के क्वार्टर पे। आप यहाँ पे देख सकते हैं दिसंबर 2021 का फ्रेश क्वार्टर है। यहाँ पे मैं आपको ईयर ऑन ईयर बताने वाला हूँ टोटल जो भी प्रॉफिट वगैरह है शॉर्टकट में, ठीक है। तो आप रेवेन्यू पे देखेंगे इस साल में ये कंपनी 178% का प्रॉफिट में, नेट इनकम में 268% का प्रॉफिट में, अर्निंग पर शेयर में 400% का प्रॉफिट में, नेट प्रॉफिट मार्जिन में अगर आप देखेंगे तो 32% का प्रॉफिट में, ऑपरेटिंग इनकम में दोस्तों 250% का प्रॉफिट में है। अगर कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू देखेंगे तो ये भी आपको 228% के आसपास का प्रॉफिट में। तो ये थी इस कंपनी का शानदार क्वार्टर फोर का रिजल्ट। रिजल्ट के मुताबिक बहुत ही अच्छा है और आने वाले दिनों में इसमें फ्यूचर आपको नज़र आ जाएगा अगर आप इसका क्वार्टरली रिजल्ट को ध्यान से देखेंगे तो। तो ये थी इस कंपनी का क्वार्टर। अभी हम चलेंगे इस आ, अभी मैं लेके चलने वाला हूँ आपको स्क्रीनर डॉट इन पर, जहाँ पे इस कंपनी का फंडामेंटल को जानेंगे हम लोग बारीकी से हर एक चीज़ को। तो मैं लेके आ चुका हूँ आपको स्क्रीनर डॉट इन पे। यहाँ पे इस कंपनी का डिटेल शो हो रहा है, हम इसको थोड़ा सा एक नज़र पढ़ लेते हैं। Symbiox investment and trading company is engaged in the business of investment like loans and advance and investment, ठीक है। तो बेसिकली शॉर्टकट में अगर समझाऊँ तो ये कंपनी इन्वेस्टमेंट पे काम करता है। इसका टोटल मार्केट कैप इस वक्त 12.3 करोड़, मतलब 12 करोड़ 3 लाख के आसपास। करंट शेयर प्राइस तीन रुपया बिरानवे पैसा हो चुका है, बावन पैसा। अभी ये ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहा है, ठीक है। अगर लोएस्ट देखेंगे तो ये कंपनी 74 पैसा बना के अपर सर्किट में जाना शुरू किया था। हर कंपनी के लिए आपको प्राइस अर्निंग रेशियो पे ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है अगर आप किसी भी कंपनी में निवेश करते तो। प्राइस अर्निंग से दोस्तों आपको पता चलता है शेयर प्राइस सॉरी शेयर का जो वैल्यूएशन है वो महंगा हो चुका है या फिर सस्ता है। तो इस प्राइस अर्निंग रेशियो के मुताबिक बिल्कुल निवेश किया जा सकता है। यहाँ पे इस वक्त शेयर का प्राइस जो भी है ठीक ठाक है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का बुक वैल्यू दस रुपये के आसपास जा चुका है, लेकिन डिविडेंड नहीं देता ये कंपनी, डिविडेंड के मामले में जीरो है। Return of capital employed point twenty nine percent का प्रॉफिट में, रिटर्न ऑन इक्विटी पे ओवरऑल आपको पॉइंट ट्वेंटी थ्री परसेंट का प्रॉफिट नजर आएगा इस कंपनी में। कंपनी का फेस वैल्यू इस वक्त दस रुपये का है।
अभी आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने जा रहा हूँ जो आपको इस कंपनी पे निवेश करने से पहले सारी चीज़ों को ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आप देख सकते हैं, company is almost debt free. तो डेट फ्री कंपनी है, इसमें कोई डाउट नहीं है। Stock is trading at zero point thirty nine times its book value. Book value का नंबर्स भी इस वक्त इस कंपनी का बहुत ही शानदार है। यहाँ पे अगर देखेंगे through the company is reporting repeated profit, it's not paying out dividend, ठीक है। इसका जो प्रॉफिट है बीते साल की तरह ही चल रहा है, कुछ खास डेवलप नहीं कर पाया। यहाँ पे अगर इस कंपनी का सॉरी यहाँ पे अगर आप इस कंपनी का सेल्स ग्रोथ देखेंगे तो यहाँ पे आपको सेल्स ग्रोथ कुछ ज़्यादा बढ़ते नज़र नहीं आएगा। Point zero point ten percent का यहाँ पे इस कंपनी का सेल्स ग्रोथ है बीते पाँच साल के मुकाबले में, मतलब सेम चल रहा है, जो उसका बिजनेस था ठीक ठाक चल रहा है, ठीक है। तो कुछ ज़्यादा डेवलप नहीं कर पाया सेल्स ग्रोथ में। प्रोमोटर्स होल्डिंग देखेंगे दोस्तों, प्रोमोटर्स का होल्डिंग बहुत ही कम है इस वक्त इस कंपनी में, थ्री पॉइंट थर्टी थ्री परसेंट, लगभग साढ़े तीन परसेंट से भी कम, ठीक है। अगर इक्विटी पे अगर देखेंगे बीते तीन साल में पॉइंट जीरो नाइन परसेंट, मतलब ना के बराबर रिटर्न दिया है इस वक्त इस कंपनी ने बीते साल तीन साल के मुताबिक इक्विटी पर। तो अभी देख लेते हैं एक बार इस कंपनी का सारा होल्डिंग्स किसने बाय करके रखा है। तो दोस्तों मैं लेके आ चुका हूं आपको कंपनी के शेयर होल्डिंग के पैटर्न पे। आप यहां पे देख सकते हैं प्रोमोटर्स का होल्डिंग 3.33% है। यहाँ पे डोमेस्टिक इन्वेस्टर का अगर इन्वेस्ट देखेंगे तो जीरो है। कुल मिला के यहाँ पे 97% के आसपास पब्लिक का होल्डिंग है। तो एक प्रॉपर पेनी स्टॉक का फंडामेंटल है, एक रिस्की फंडामेंटल है। ऐसे कंपनी पे निवेश करने के लिए आपको सबसे पहले ये ध्यान रखना होगा कि पेनी स्टॉक्स बहुत ही रिस्की होता है, आपको डुबो भी सकता है और आपको मालामाल भी कर सकता है। डुबाता कम है लेकिन मालामाल ज़्यादा करता है, ये चीज़ें भी ध्यान रखिए। तो अभी हम चलेंगे इस कंपनी के शेयर्स के चार्ट पैटर्न पे, जहाँ पे आपको समझाने वाला हूँ कि ऐसे कंपनी में आपको किस तरह से निवेश करना चाहिए कि आपका पैसा सिर्फ डूबे भी नहीं, आपको निवेश भी हो, अब प्रॉफिट भी हो, ठीक है। तो दोस्तों मैं लेके आ चुका हूँ आपको कंपनी के शेयर के चार्ट पैटर्न पे। आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्राइडे के दिन ये कंपनी आपको पाँच परसेंट के आसपास का अपर सर्किट दिया। अगर वीकली चार्ट पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पे एवरीडे अपर सर्किट फाइव परसेंट वाला अपर सर्किट यहाँ पे जारी है इस वक्त, ठीक है। तो एक हफ्ते में ये कंपनी इक्कीस परसेंट के आसपास का शानदार रिटर्न दे चुका है और ये लगातार अपर सर्किट की ओर चल रहा है, ठीक है। एक महीने का रिटर्न अगर देखेंगे तो थर्टी एट परसेंट का रिटर्न है यहाँ पे। एक्चुअली यहाँ पे नंबर्स ज़्यादा था, थोड़ा सा लोअर सर्किट पे आया था कुछ दिन पहले, इसके लिए यहाँ पे नंबर्स थोड़ा सा घट गया। तो अगर इसका एक महीना पहले का शेयर प्राइस देखेंगे दो रुपया मतलब मतलब तीन रुपये से भी कम, two eighty three, two rupees eighty three पैसा, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा अप एंड डाउन के हिसाब से चला ये शेयर। अब देख सकते हैं टू एटी थ्री से शुरुआत करेंगे अगर लास्ट महीने से, तो यहाँ पे तीन रुपया छब्बीस पैसा बना के फिर से एक दिन लो गया, फिर से तीन रुपया दस पैसे पे जा, जाने के बाद अपर सर्किट दिया, उसके बाद फिर से मतलब साढ़े तीन रुपया क्रॉस कर दिया, फिर से लोअर सर्किट पे आया two eighty two rupees eighty one पैसा आने के बाद अभी लगातार ये कंसिस्टेंटली अपर सर्किट की ओर चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे एक बहुत ही शानदार मौका बन चुका है। एक महीने के मुताबिक यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट दे चुका है। ब्रेकआउट मतलब यहाँ पे स्विंग ट्रेड भी आप कर सकते हो बिल्कुल, लेकिन आपको स्विंग ट्रेड करने से पहले कंपनी को समझना होगा, उसके बाद ही आप स्विंग ट्रेड कीजिए किसी भी कंपनी में, ठीक है। तो एक महीने का यहाँ पे थर्टी एट परसेंट का प्रॉफिट है। मैं सिक्स मंथ का दिखा देता हूँ आपको।
यहाँ पे 161% का शानदार रिटर्न दे चुका है छः महीने के अंदर। और एक महीने का चार्ट पैटर्न देख के मैंने आपको बताया था यहाँ पे एक फिर से एक ब्रेकआउट दे चुका है, तो यहाँ पे एक स्विंग ट्रेड बनता है दोस्तों। मैक्स टू मैक्स फाइव ईयर का दिखा देता हूँ आपको। मैक्स फाइव ईयर में ये कंपनी 82% का नेगेटिव रिटर्न दे चुका है। फिर से आपको मैक्स टू मैक्स दिखा देता हूँ, ठीक है। मैक्स टू मैक्स आप देख सकते हैं ये कंपनी 2005 से लिस्टिंग हुआ था तेरह रुपये से, उसके बाद ये कंपनी अपर सर्किट दिया छब्बीस रुपया हो चुका था, तेरह का शेयर छब्बीस हो चुका था, उसके बाद फिर से ये लोअर सर्किट दिया। तो यहाँ पे जो निवेश किया था वो फ़िलहाल तो बर्बाद हो चुका है, उसको ना घर का ना घाट का है, फिलहाल वो अपर सर्किट की ओर जाने का इंतज़ार कर रहा है। तो कितना 2016 से लेके 17, 18, 19, 20, 21, 5-6 साल से वेट कर रहा है वो, ठीक है। फाइनली यहाँ पे एक शेयर के चार्ट पैटर्न पे हलचल होना शुरू हो चुका है, तो उम्मीद करते हैं हम मैक्स अगर सिक्स मंथ का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो ये अपर सर्किट की ओर जाना शुरू कर चुका है। तो दोस्तों यही निवेश करने का सही समय होता है। अगर आप देखेंगे लॉन्ग टर्म के चार्ट पैटर्न के मुताबिक यहाँ पे एक अच्छा निवेश का मौका बन चुका है। आने वाले दिनों में अगर शेयर का प्राइस महंगा होता है तो आपको यहाँ पे प्रॉफिट बनाने का मौका मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों किसी भी कंपनी में निवेश करने से पहले आप अपनी तरफ से उस कंपनी का फंडामेंटल को ज़रूर समझें, उसके बाद इस कंपनी का कंपनी को रिसर्च करें, फिर अपने financial advisor से सलाह मशवरा करने के बाद ही निवेश करें। अगर आप ऐसे समय पे निवेश करते हैं तो आपको यहाँ पे stoploss लगाना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो अगर कल को किसी भी कारण शेयर का प्राइस फिर से नीचे आ जाए तो आपका ज़्यादा नुकसान हो जाएगा, क्योंकि थोड़ा सा वैल्यूएशन महंगा हो जाता है जब शेयर का प्राइस ऊपर आ जाता है तो, ठीक है। तो दोस्तों video को यहीं वाइंड अप करते हैं। हमारी जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। video अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले video में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। हमारे video को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।